नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के Litti-Chokha को GI tag दिलाने की तैयारी। Bihar के त्रिस्तरीय पंचायत प्रतिनिधि train की AC coach में कर सकेंगे सफर। Telugu Titans पर Patna pirates की शानदार जीत। Bihar में finance company में 38 लाख की लूटपाट। विराट कोहली के 100 शतकों के रिकॉर्ड तोड़ने पर ब्रायन लारा का बयान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के Litti-Chokha को GI tag दिलाने की तैयारी। Bihar के भागलपुर जिले के सबौर स्थित Bihar कृषि विवि के अंतर्गत आने वाले भोजपुर के कृषि विज्ञान केंद्र के द्वारा Bihar के Litti-Chokha को GI tag दिलाने की पहल की गई है। बता दें कि इसके लिए तैयारी शुरू कर दी गई है। इस बारे में कृषि विज्ञान केंद्र के वरीय वैज्ञानिक और हेड डॉक्टर प्रवीण कुमार द्विवेदी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि उन्होंने कहा है कि इसको लेकर निर्धारित प्रक्रिया पूरी होने के बाद GI का प्रमाण पत्र मिल जाने की उम्मीद है। ऐसे में अगर GI tag मिल जाता है तो Bihar के Litti-Chokha की ब्रांडिंग देश दुनिया में की जाएगी। उन्होंने कहा कि इस क्षेत्र में युवाओं को जुड़ने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। वहीं से जुड़े स्टार्टअप शुरू करने वाले युवाओं को प्रशिक्षण आदि दिए जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि GI tag 10 साल के लिए मान्य होता है। Telugu Titans पर Patna pirates की शानदार जीत। प्रो कबड्डी लीग सीजन 10 में पहला मुकाबला Patna pirates और Telugu Titans के बीच खेला गया, जिसमें Patna pirates के खिलाड़ियों के द्वारा अपना शानदार प्रदर्शन दिखाते हुए 50 अंक लाकर Telugu Titans को हराते हुए मैच पर कब्जा कर लिया गया। बता दें कि दोनों टीमों के बीच यह मुकाबला अहमदाबाद के एरेना बाय ट्रांस स्टेडियम में खेला गया था। वहीं इस मैच में Telugu Titans के द्वारा केवल 28 अंक ही हासिल किए जा सके। मालूम हो कि Patna pirates के लिए टीम के दिग्गज रेडर सचिन तंवर और मंजीत के द्वारा अपना दबदबा बनाए रखा गया, जहां एक ओर सचिन तंवर के द्वारा 14 पॉइंट्स हासिल किए गए तो वहीं दूसरी ओर मंजीत के द्वारा 8 पॉइंट्स बनाए गए। मालूम हो कि इन दोनों खिलाड़ियों के द्वारा पिछले सीजन में भी अपना शानदार प्रदर्शन दिखाया गया था। Bihar में यहां लग रहा रोजगार मेला। अगर आप रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar के बेगूसराय में आगामी 15 दिसंबर को रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा है, जिसके तहत 80 लोगों को रोजगार मुहैया कराया जाएगा। बता बता दें कि रोजगार मेला बेगूसराय नियोजन कार्यालय के द्वारा आयोजित किया जा रहा है। इस बारे में बेगूसराय नियोजन पदाधिकारी राणा अमितेश और नियोजनालय के कुंदन कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस रोजगार मेला की शुरुआत 15 दिसंबर 2023 को सुबह साढ़े दस बजे से होगी, जो कि शाम साढ़े चार बजे तक चलेगी। ऐसे में जो अभ्यर्थी इस रोजगार मेला में भाग लेना चाहते हैं उनके पास ड्राइविंग लाइसेंस और बाइक होनी चाहिए। इसके अलावा इस जॉब कैंप में आने वाले अभ्यर्थी अपने साथ अपना biodata, Aadhaar card, PAN card, संबंधित शैक्षणिक प्रमाण पत्र, अंक पत्र, पासपोर्ट साइज फोटो के दो रंगीन फोटो लेकर पहुंचे। Bihar के त्रिस्तरीय पंचायत प्रतिनिधि train की AC coach में कर सकेंगे सफर। Bihar के त्रिस्तरीय पंचायत प्रतिनिधियों को Bihar सरकार की ओर से एक बड़ा तोहफा दिया गया है, जिसके तहत अब ये अधिकारी train की AC coach में सफर कर पाएंगे। बता दें कि नई व्यवस्था के अनुसार अलग अलग जनप्रतिनिधियों को ये सुविधा वरीयता के आधार पर दी जाएगी। ऐसे में अब इस योजना का लाभ राज्य के दो दशमलव दो पांच लाख जनप्रतिनिधियों को मिलेगा। वहीं सौगात को Bihar सरकार के द्वारा त्रिस्तरीय पंचायत समिति के प्रतिनिधियों के साथ सात ग्राम कचहरियों के जनप्रतिनिधियों को भी दिया गया है, जिसके तहत जिला परिषद के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष फर्स्ट AC बोगी में सफर करेंगे, तो वहीं जिला परिषद के सदस्य से लेकर पंचायत सदस्यों, प्रखंड प्रमुख व उप प्रमुख, मुखिया एवं सरपंच सेकेंड एसी में सफर कर पाएंगे। इसके अलावा उप सरपंच व पंच थर्ड एसी में सफर कर पाएंगे। इस संबंध में पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचिव मिहिर सिंह के द्वारा आदेश जारी कर दी गई है। विदेशी विश्वविद्यालयों में नहीं लागू होगा आरक्षण। संसद में राजद सांसद मनोज झा के द्वारा केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान से विदेशी विश्वविद्यालयों में आरक्षण के प्रावधान पर सवाल किए गए थे, जिसका जवाब देते हुए केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा कहा गया कि जो विदेश विश्वविद्यालय खुल रहे हैं वे अपने देश की नीति से चलते हैं, उनका फोकस गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करता है, इसलिए क्वालिटी एजुकेशन पर ध्यान केंद्रित किया जा रहा। उन्होंने कहा कि भारत में कई प्राइवेट और डीम्ड university अभी संचालित हो रहे हैं, जहाँ क्वालिटी एजुकेशन पर केंद्रित किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि विदेशी विश्वविद्यालयों में आरक्षण लागू नहीं होगा। मालूम हो कि सवाल जवाब का वीडियो राजद के द्वारा अपने सोशल मीडिया पर शेयर कर केंद्र सरकार पर निशाना साधा गया है और लिखा गया है कि क्या देश में आ रहे विदेशी विश्वविद्यालयों में अफर्मेटिव एक्शन अर्थात आरक्षण लागू होगा या नहीं। उस पर मंत्री ने कहा कि यह लागू नहीं होगा, यही आरक्षण विरोधी बीजेपी की असलियत है। Bihar में finance company में अड़तीस लाख की लूटपाट। Bihar के मुजफ्फरपुर के अहियापुर थाना के सहबाजपुर में दो अपराधियों के द्वारा एक माइक्रो finance company के कार्यालय को निशाना बनाते हुए अड़तीस लाख रुपए की लूटपाट कर ली गई। वहीं इस घटना को अंजाम देने के बाद अपराधी फरार हो गए। इस घटना को लेकर मिली जानकारी के अनुसार जब यह घटना घटित हुई उस दौरान कार्यालय में करीब छह कर्मी मौजूद थे। वहीं जब इस घटना की सूचना पुलिस को मिली, पुलिस के द्वारा मौके पर पहुंचकर घटनास्थल की जांच की गई। इस बारे में नगर एएसपी अवधेश सरोज दीक्षित के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि लूट देर रात करीब बारह बजे की बताई जा रही है। घटना के वक्त कार्यालय में छह कर्मी थे, उनसे पूछताछ की गई है। वहीं कुछ युवक को हिरासत में भी लिया गया है और पूछा जा रहा है कि इतनी रात को कार्यालय किस वजह से खुला हुआ था। देश में पहली बार Bihar के राज्यपाल ने किसी transgender को बनाया university में सीनेट सदस्य। देश में पहली बार किसी transgender को university में सीनेट का सदस्य बनाया गया है। बता दें कि Bihar की राजधानी पटना के पटना विश्वविद्यालय के सीनेट सदस्य के रूप में Bihar के राज्यपाल एवं कुलाधिपति राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा पटना की रहने वाली रेशमा प्रसाद को चुना गया है। बता दें कि राज्यपाल के द्वारा यह महत्वपूर्ण फैसला transgender के सामाजिक एवं शैक्षणिक उत्थान के लिए लिया गया है। मालूम हो कि रेशमा प्रसाद को तीन सालों के लिए सीनेट के सदस्य के रूप में चुना गया है। रेशमा प्रसाद transgender के लिए काम करती हैं। ये पटना में सतरंगी दोस्ताना नाम से रेस्टोरेंट चलाती हैं, जहां के सभी कर्मचारी भी transgender समुदाय के ही हैं। इसके अलावा Reshma National Council for Transgender Person की भी सदस्य हैं। वो ट्रांसजेंडरों के हक और अधिकार के लिए आवाज उठाती रहती हैं। पटना की राजधानी जलाशय विदेशी पक्षियों की चहचहाहट से हुआ गुलजार। Bihar की राजधानी पटना में स्थित राजधानी जलाशय विदेशी और प्रवासी पक्षियों से गुलजार हो गई है। दरअसल ठंड के मौसम में इस जलाशय में कुछ विदेशी और प्रवासी पक्षी मेहमान बनकर रहते हैं। ऐसे में इनके आओ भगत में राज्य सरकार की ओर से कोई कमी नहीं छोड़ी जाती। मालूम हो कि यहाँ पहुंचे विदेशी और प्रवासी पक्षियों की चहचहाहट सचिवालय परिसर तक सुनाई देती है। बता दें कि इन पक्षियों को यहाँ आना सितंबर महीने से ही शुरू हो जाता है। इस जलाशय में कई अलग अलग तरह के प्रजाति की पक्षी पहुंचते हैं। इस बारे में राजधानी जलाशय के केयरटेकर महेंद्र कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि यहाँ तीस से ज्यादा प्रजाति की पक्षी आती है। ऐसे में इनके खाने पीने का पूरा ख्याल रखा जाता है। पक्षियों को देखने और उनकी आवाज सुनने के लिए हर रोज यहाँ पर स्कूली बच्चों के साथ साथ आम लोग पहुंचते हैं और पक्षियों की तस्वीर भी लेते हैं।
अब सीट से अधिक सवारी बैठने पर कटेगा चालान। राजधानी पटना के ट्रैफिक एसपी के साथ 9 दिसंबर को तमाम ऑटो यूनियन के साथ एक बैठक किया जाने वाला है, जिसमें साफ तौर से यह निर्देश दिया जाएगा कि ऑटो पर चालक और मालिक का नाम और मोबाइल नंबर लिखा होना अनिवार्य है और साथ ही सीट से अधिक लोगों को बैठाने पर जुर्माना भरना होगा, जिसके तहत अगर चालक की सीट पर ऑटो वाले पैसेंजर को बैठाएंगे तो प्रति यात्री दो सौ रुपए जुर्माना देने होंगे। मालूम हो कि यह निर्णय बढ़ते जाम और दुर्घटना को देखते हुए लिया गया है। मालूम हो कि विभिन्न थानों में आए दिन शिकायत आती है कि ऑटो चालकों के द्वारा ठगी की गई है, वह यात्रियों के सामान लेकर भी फरार हो जाते हैं, जिसको देखते हुए पटना पुलिस के द्वारा यह पहल की गई है। मुख्यमंत्री प्रखंड परिवहन योजना की ये है समय सारणी। अब राज्य के प्रखंडों एवं सुदूर पंचायतों के लोगों को यात्री सुविधा मिले और साथ ही Bihar के युवाओं को रोजगार का सुनहरा अवसर मिल सके, इसके लिए राज्य सरकार की ओर से मुख्यमंत्री प्रखंड परिवहन योजना की शुरुआत की गई है, जिसके तहत अनुदान के रूप में लाभुकों को सरकार की ओर से बस के क्रय पर प्रति बस पांच लाख रुपए दिए जाएंगे। ऐसे में अगर इस योजना के समय सारणी की बात करें तो योजना का प्रशिक्षण एवं जागरूकता पांच दिसंबर दो हजार तेईस से शुरू हो चुका है, जो कि उन्नीस दिसंबर दो हजार तेईस तक चलेगा। वहीं इसके आवेदन इस योजना के लिए आवेदन की शुरुआत छह दिसंबर से हो गई है और आवेदन करने की अंतिम तारीख सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक निर्धारित की गई है। इसके बाद जिला परिवहन पदाधिकारी द्वारा प्रखंडवार एवं कोटिवार आवेदनों के आधार पर वरीय सूची का निर्माण 28 दिसंबर 2023 को किया जाएगा। जिला परिवहन पदाधिकारी द्वारा तैयार वरीयता सूची के आधार पर जिला पदाधिकारी की अध्यक्षता में गठित चयन समिति द्वारा लाभुकों का चयन उनतीस दिसंबर को किया जाएगा। स्वीकृत लाभुकों की सूची एवं प्रतीक्षा सूची को संबंधित जिला परिवहन कार्यालय में प्रकाशित करते हुए तीन दिनों की समय सीमा में दो जनवरी दो हजार चौबीस को आपत्ति आमंत्रित करना है। जिला पदाधिकारी की अध्यक्षता में गठित समिति द्वारा आपत्ति निराकरण के पश्चात अंतिम चयन सूची का प्रकाशन 6 जनवरी 2024 को किया जाएगा। जिला परिवहन पदाधिकारी के द्वारा चयनित लाभुकों को चयन पत्र का तामिल आठ और 9 जनवरी को किया जाएगा। बस क्रय के बाद चयनित लाभुक द्वारा अनुदान प्राप्ति हेतु आवेदन जिला परिवहन पदाधिकारी के कार्यालय में 8 जनवरी से लगातार समर्पित किया जाएगा और जिला परिवहन पदाधिकारी द्वारा अनुदान की राशि सीएफएमएस के माध्यम से लाभुक के खाते में आवेदन प्राप्ति के सात दिनों के अंदर किए जाएंगे। Arwal-Jehanabad और Bihar Sharif का सफर होगा आसान। Arwal-Jehanabad और Bihar Sharif का सफर आसान होने वाला है। दरअसल Arwal-Jehanabad Bihar Sharif एनएच 110 का करीब नवासी किलोमीटर लंबाई में फोर लेन का निर्माण होगा। इस संबंध में सड़क को फोर लेन बनाने का प्रस्ताव राज्य सरकार के द्वारा केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय को भेजा गया था। ऐसे में अब मंत्रालय की ओर से इस सड़क के निर्माण को लेकर डीपीआर तैयार करने के लिए टेंडर के माध्यम से जल्द ही एजेंसी के चयन की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। वहीं डीपीआर पर मोहर लगने और जमीन अधिग्रहण के बाद इस सड़क का निर्माण अगले साल से शुरू होने की संभावना है। मालूम हो कि इसके साथ ही पुराने एनएच दो सी का करीब इक्यावन किलोमीटर लंबाई में रोहतास जिले में भी दो लेन पेड शोल्डर के साथ निर्माण किया जाना है।
पीओके पर गृह मंत्री के बयान पर Lalu Yadav की एंट्री। पीओके के हालात पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा दिए गए बयान पर अब राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की ओर से अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने आज मीडिया के द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब देते हुए कहा कि अमित शाह को कोई जानकारी नहीं है। पीओके और जम्मू कश्मीर में आज भी हमले हो रहे हैं और उन सब के लिए अमित शाह जिम्मेदार है। उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव में बीजेपी सभी सीट हार जाएगी और हम लोगों की जीत होगी। इसके साथ ही उन्होंने इंडिया गठबंधन की होने वाली बैठक को लेकर कहा कि इंडिया गठबंधन की बैठक सत्रह और अठारह दिसंबर को होगी। मालूम हो कि अमित शाह के द्वारा पीओके को लेकर कहा गया था कि पीओके के हालात के जिम्मेदार जवाहरलाल नेहरू हैं। पटना विश्वविद्यालय को सेंट्रल university का दर्जा दिलाने के लिए जेडीयू ने उठाई मांग। Bihar के गोपालगंज के जेडीयू सांसद डॉक्टर आलोक कुमार सुमन के द्वारा लोकसभा में सेंट्रल university अमेंडमेंट बिल 2023 के डिबेट के दौरान Bihar की राजधानी पटना में स्थित पटना विश्वविद्यालय को सेंट्रल university का दर्जा दिलाने की मांग उठाई गई। उन्होंने कहा कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा पटना विश्वविद्यालय को सेंट्रल university का दर्जा दिलाने के लिए बीते अठारह सालों से भारत सरकार से निवेदन किया जा रहा है, लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि केंद्र सरकार इस पर ध्यान नहीं दे रही। कभी पूर्व का ऑक्सफोर्ड कहा जाने वाला पटना विश्वविद्यालय आज उपेक्षित पड़ा है। यह विश्वविद्यालय एक सौ इक्यासी दशमलव पाँच आठ एकड़ में फैले भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है। इसे नैक के द्वारा वर्ष 2019 में बी प्लस ग्रेड से सम्मानित किया गया था। Bihar विधानसभा चुनाव को लेकर आरसीपी सिंह का बड़ा दावा। बीते दिन बुधवार को बीजेपी में शामिल हुए रामचंद्र प्रसाद सिंह उर्फ आरसीपी सिंह के द्वारा 2025 में होने वाले Bihar विधानसभा चुनाव को लेकर एक दावा किया गया। उन्होंने कहा कि 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर यह क्लियर हो चुका है कि देश में पीएम मोदी की ही सरकार बनेगी। इसके साथ ही Bihar विधानसभा का चुनाव वर्ष 2025 में आयोजित नहीं किया जाएगा। 2024 के लोकसभा चुनाव में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बुरी तरह हारेंगे और फिर इनका जो गठबंधन है वह सब खत्म हो जाएगा और जल्द ही ये लोग चुनाव करवाएंगे और फिर Bihar विधानसभा चुनाव में एनडीए मजबूती के साथ सरकार बनाएगी। उन्होंने कहा कि जहां क्षेत्रीय पार्टी मजबूती में है वहां तो ठीक है, लेकिन जब बात राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश की कर रहे हैं तो बताएं कि कहां क्षेत्रीय पार्टी मजबूती में है। छत्तीसगढ़ में कोई भी क्षेत्रीय पार्टी मजबूती में नहीं है, मध्य प्रदेश में भी क्षेत्रीय पार्टी नहीं है। जेडीयू वहां से चुनाव लड़ी तो जमानत भी नहीं बचा सकी। राजस्थान में कुछ समाजवादी पार्टी का वोट है, लेकिन वहां भी कांग्रेस मजबूती में है और इन तीनों राज्यों में कांग्रेस की मजबूती है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस मजबूती से चुनाव लड़े, हार जीत तो अपनी जगह है। विराट कोहली के 100 शतकों के रिकॉर्ड तोड़ने पर ब्रायन लारा का बयान। हाल ही में भारतीय टीम के खिलाड़ी विराट कोहली के द्वारा सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ते हुए पचासवां वनडे ऐतिहासिक शतक जमाया गया। वहीं विराट कोहली तेंदुलकर के 100 शतकों की बराबरी करने वाले हैं। इसको लेकर वेस्टइंडीज के पूर्व कप्तान ब्रायन लारा के द्वारा आनंद बाजार पत्रिका से बात करते हुए अपनी टिप्पणी दी गई। उन्होंने कहा कि क्रिकेट के नजरिए से यह ठीक नहीं लगता। उन्होंने कहा कोहली अभी बीस तक दूर है, अधिकांश क्रिकेटर अपने पूरे करियर में इतने शतक नहीं जड़ पाते। उन्होंने कहा कि उम्र किसी के लिए नहीं रुकती, कोहली कहीं और रिकॉर्ड तोड़ेंगे, लेकिन सौ शतक सबसे मुश्किल लगता है। हालांकि लारा के द्वारा यह भी कहा गया कि अगर सौ शतकों के करीब आ सकते हैं तो वह कोहली ही हैं। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, GI tag कितने साल के लिए मान्य होता है? ऑप्शन ए सात, ऑप्शन बी आठ, ऑप्शन सी नौ, ऑप्शन डी दस।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 10। अगला सवाल, Bihar के बेगूसराय में कब रोजगार मेला लगाया जा रहा? ऑप्शन ए 27 दिसंबर, ऑप्शन बी 18 दिसंबर, ऑप्शन सी 15 दिसंबर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 15 दिसंबर। अगला सवाल, पटना विश्वविद्यालय को नैक के द्वारा किस वर्ष बी प्लस ग्रेड से सम्मानित किया गया था? Option A 2019, option B 2018, option C 2017, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 2019। अगला सवाल, Bihar विधानसभा का चुनाव कब होने वाला है? Option A 2024, option B 2025, option C 2026, option D 2027। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 2025। अगला सवाल, मुख्यमंत्री प्रखंड परिवहन योजना के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख क्या है? ऑप्शन ए 29 दिसंबर, ऑप्शन बी 28 दिसंबर, ऑप्शन सी 19 दिसंबर, ऑप्शन डी 27 दिसंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 27 दिसंबर। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सिकंदर कुमार, राजा दीपक कुमार, धनंजय कुमार, उमेश ऋषिदेव, बाबूलाल मरांडी, जितेंद्र ठाकुर, अनवर करीम खान, हलेश्वर कुमार, गोनर शर्मा, धीरज कुमार, मधुसूदन शर्मा, रंजीत मिश्रा, राजकिशोर महतो, समीमा खातून, नौशद राजा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, Bihar में बढ़ते लूटपाट पर नकेल कसने के लिए प्रशासन की ओर से क्या-क्या कदम उठाए जाने चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।